B.Ed प्रथम वर्ष MJPRU Bareilly paper जो थर्ड है, Learning and Teaching. आज हम इस पेपर के बारे में बात करेंगे कि आपको संभावित इसी प्रकार का पेपर आएगा और आप किस तरह से 80% से अधिक मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। तो यही आज हमारा पेपर का टॉपिक होगा। तो आप किस तरह से मतलब एक अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। तो ये जो पेपर होता है आपका, देखिए इसका जो टाइम होता है वो 3 घंटे होता है और ये जो मैक्सिमम मार्क्स आते होता है ये 80 मार्क्स का पेपर होता है। तो इसमें क्या होता है, दो प्रकार के प्रश्न आते हैं। तो दो प्रकार के प्रश्न कौन से होते हैं? पहले क्या होता है, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन। इसमें क्या होता है, आपको 5 क्वेश्चन आते हैं, कभी कभी वो 4 क्वेश्चन भी दे देते हैं और इसमें से एक्चुअल में 5 में से आपको 3 क्वेश्चन करने होते हैं और एक क्वेश्चन 15 मार्क्स का होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि मतलब 45 नंबर के जो ये लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं 45 मार्क्स के, तो ये लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं। तो एक क्वेश्चन 15 नंबर का होता है। तो आप किस तरह से 80% से अधिक अंक प्राप्त कर सकते हैं, एक बार मेरे कहने से आप ये पेपर तैयार कीजिए तो मैं समझता हूँ कि आपको मतलब प्रत्येक क्वेश्चन पेपर में दिखाई देगा और कहीं ना कहीं आपको मतलब बिल्कुल बेनिफिट होगा। तो एक क्वेश्चन जो होता है वो 15 मार्क्स का होता है। तो आपको करना क्या है इस पेपर में, मैं आपको सबसे पहले देखिए क्या है। पहला क्वेश्चन है, अधिगम को परिभाषित कीजिए, अधिगम की विशेषताएं और सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो ये पहला क्वेश्चन है, तो आपको अच्छे से करना है। मेरा इसमें वीडियो भी है, तो लर्निंग के ऊपर मैंने एक वीडियो तैयार किया था, तो आपको कहीं ना कहीं उससे बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। अगला क्वेश्चन क्या है, लॉन्ग क्वेश्चन, ये बुद्धि के ऊपर है, what is intelligence. उसके बाद में बुद्धि क्या है, बुद्धि के स्वरूप के संबंध में प्रतिपादित किए जाने वाले प्रमुख सिद्धांतों का विवेचनात्मक वर्णन करो एवं बुद्धि के मापन की व्याख्या करो। तो दूसरा जो क्वेश्चन है वो बुद्धि से है, इंटेलिजेंस से है। पहला क्वेश्चन लर्निंग से है, ये लॉन्ग क्वेश्चन है। तीसरा जो क्वेश्चन है वो फ्रायड का मनोविश्लेषणवाद है, फ्रायड साइको एनालिटिकल थ्योरी, ये आपको डिटेल में देना है, जो कि 15 मार्क्स का क्वेश्चन होता है, ये बनता है इस तरह से। उसके बाद आगे चौथा क्वेश्चन है, what do you understand by level of teaching, यानी कि जो शिक्षण होता है उसके स्तर कौन कौन से होते हैं, इसको आपको एक्सप्लेन करना है बिल्कुल अच्छे से, और शिक्षण के विभिन्न स्तरों को आप स्पष्ट करो। तो ये चौथा क्वेश्चन होता है। उसके बाद देखिए पांचवा जो क्वेश्चन है ये ग्रुप डायनेमिक के ऊपर है, समूह गतिकी के ऊपर क्वेश्चन है। तो इस तरह से ये 5 क्वेश्चन है। तो जो 5 क्वेश्चन आपको मैंने यहाँ बताए हैं तो ये कहीं ना कहीं आपको बिल्कुल मिलेंगे, ऐसा मेरा मानना है। समूह गतिकी से आप क्या समझते हैं, समूह गतिकी का ज्ञान किस प्रकार एक शिक्षक की कक्ष प्रबंधन में सहायता कर सकता है, चर्चा कीजिए। समूह गतिकी ग्रुप डायनेमिक एक ग्रुप होता है जो कक्षा का होता है, तो ये उसी की बात की गई है यहाँ पर। तो ये जो 5 क्वेश्चन होते हैं, आपको इन 5 क्वेश्चन में से 3 क्वेश्चन करने होंगे। तो यहाँ मैं आपको एक बात कहूँगा, एक्चुअल में जो समय होता है वो 3 घंटे होता है। तो आप किस तरह से 80% मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। तो आप एक काम करें, सबसे पहले जैसे 3 घंटे का पेपर होता है तो आप 40 मिनट में एक लॉन्ग क्वेश्चन करें, एक लॉन्ग क्वेश्चन। जैसे ही 40 मिनट हो जाए तो अगर आप इस लॉन्ग क्वेश्चन को बंद कर दीजिए। अगले 40 मिनट में आप दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन करें और उसके अगले 40 मिनट में आप तीसरा लॉन्ग क्वेश्चन करें। ठीक है। तो जैसे ही ये तीनों क्वेश्चन आपके हो गए, अब उसके बाद में आपका जो है मतलब जो लॉन्ग क्वेश्चन की बात की है मैंने आपसे, तो 40 मिनट में एक क्वेश्चन करना है, तो 3 क्वेश्चन कितने में हुए, यानी कि 120 मिनट में, यानी कि 2 घंटे में आपने 3 क्वेश्चन पूरे कर दिए। तो आपका एक भी क्वेश्चन मतलब नहीं छूटेगा। और मैं यहाँ आपको एक बात बताना चाहूँगा कि आपको करना क्या है, किस तरह से आप मार्क्स प्राप्त करोगे। देखो, सबसे पहले क्या करते हैं, आपको अगर आपको पॉइंट पता है बहुत अच्छी बात है, तो आप बिल्कुल हेडिंग डाल दीजिए अगर आपको पॉइंट पता है अच्छे से। और उसके बाद में क्या करें, आप पैराग्राफ बना के लिखें, 5-5 लाइन का पैराग्राफ बना के। अगर आपको पॉइंट अच्छे से नहीं पता है, मतलब कि 5-5 लाइन का पैराग्राफ बना के लिखें, और जो भी अच्छी मतलब कि जो भी अच्छा कॉन्सेप्ट है, जो भी अच्छी उसमें कोई भी मतलब बातें आई हैं उसको आप अंडरलाइन कर दें। 5-5 लाइन का पैराग्राफ करें, पॉइंट बिल्कुल आते हैं लिखिए आप, और उसके बाद में जो भी उसमें अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट, अच्छी अच्छी बातें हैं उसको आप अंडरलाइन कर दें, हाईलाइट कर दें, ताकि एग्जामिनर को वो दिखे। तो मतलब जब भी कोई पैराग्राफ शुरू करें, कोई स्टार बनाकर, सबका एक अलग अलग स्टाइल होता है, तो इस तरह से करें शुरू, तो आप मतलब कि 80% से ऊपर मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं आराम से। आपने देखा होगा, देखिए 100 बच्चे किसी परीक्षा को देते हैं तो उनमें से जो एक अलग सा लिखता है वही टॉपर होता है, होता है नहीं? तो बस वही मैंने बताया आपको, अभी 5 क्वेश्चन में से 3 क्वेश्चन करने हैं, एक क्वेश्चन को आप 40 मिनट में कीजिए, यानी कि आपका पेपर भी नहीं छूटेगा। मैं बिल्कुल आपको ये कह रहा हूँ। और पॉइंट में लिखिए, पैराग्राफ में लिखिए, और जब भी पैराग्राफ शुरू कर रहे हैं स्टार बना दीजिए, या कोई भी एक अच्छी बातें हैं उनको आप रेखांकित कर दीजिए, अंडरलाइन कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं।
उसके बाद सेक्शन बी आता है, इसमें शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं और इसमें लगभग कभी कभी वो 6 क्वेश्चन दे देते हैं, कभी 7 क्वेश्चन दे देते हैं। तो इनमें से आपको 5 क्वेश्चन करने होते हैं और यानी कि जब आप 5 क्वेश्चन करोगे तो क्या हुआ, एक क्वेश्चन कितने का है, 7 का नंबर का है, तो 5 कितने के हुए, ये 35 के हो गए। अब आपको क्या करना है, मैंने अभी आपको बताया लॉन्ग क्वेश्चन एक 40 मिनट में किया तो 3 लॉन्ग क्वेश्चन आपके कितने में हो गए, 2 घंटे में हो गए। अब आपको यहाँ क्या करना है, देखिए ध्यान देना है आपको, आपके पास अब 1 घंटा, यानी कि आपको 5 क्वेश्चन करने, तो 12 मिनट में एक क्वेश्चन कीजिए आप, और 12 पंजे 60, यानी कि मतलब आपका 1 घंटे मतलब 3 घंटे में पूरा पेपर समाप्त। क्योंकि जब बच्चा पहला पेपर देता है तो क्या करता है कि वो एक लॉन्ग क्वेश्चन को ही 1 घंटे में करता है और बाकी उसका कहीं ना कहीं क्वेश्चन छूट जाएगा। अगर क्वेश्चन छूट गया तो उसे मार्क्स कहाँ से मिलेगा। तो आप इसको मेरे कहने से एक बार मतलब अपने बिल्कुल माइंड में बैठाइए और बिल्कुल इस तरह से करिए, तो आप पेपर भी अच्छे से करोगे और कोई क्वेश्चन भी नहीं छोड़ोगे। और ये जो मैंने आपके लिए पेपर बनाया है तो इसका कहीं ना कहीं आपको जरूर बेनिफिट मिलेगा दोस्तों। तो आप थोड़ा सा ये मेरा मतलब है आप तैयारी कर रहे हैं करिए, परंतु मेरे इस पेपर को जो मैंने तैयार किया आपके लिए, इसको आप एक बार ज़रूर पढ़ के देखिए। इसमें देखिए अभिप्रेरणा से आप क्या समझते हैं, मोटिवेशन से आप क्या समझते हैं, मैस्लो के पदानुक्रम सिद्धांत को स्पष्ट मतलब कीजिए। तो मैस्लो का पदानुक्रम सिद्धांत है, आप अच्छे से जानते हैं। सबसे पहले व्यक्ति अपनी आवश्यकता पूरी करता है, फिर सुरक्षा करता है, फिर उसके बाद में प्रेम और स्नेह होता है, फिर आत्मसम्मान, फिर आत्म अनुभूति। तो ये आप अच्छे से कर सकते हैं। उसके बाद देखिए सूक्ष्म शिक्षण और उसके चक्र की संक्षेप में चर्चा करो। माइक्रो टीचिंग के बारे में मतलब क्वेश्चन है ये, तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो ये बिल्कुल आने की संभावना होती है। उसके बाद देखो write a short note on teachers accountability, यानी कि शिक्षक की जवाबदेही पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। और जो टीचर होता है जवाबदेही बनती है उसकी, क्योंकि उसको जो काम करता है उसके बदले वेतन मिलता है, तो शिक्षक की जवाबदेही बनती है, तो आप अच्छे से कर सकते हैं। उसके बाद देखिए क्रिएटिविटी पर एक संक्षिप्त टिप्पणी दीजिए, यानी कि जितने भी हमारे पास मतलब साधन होते हैं उसमें से किसी नई वस्तु को जन्म देना ही क्रिएटिविटी होता है। तो ये वीडियो मेरा है, आप अच्छे से कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है Pavlov theory of classical conditioning और स्किनर ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी। तो पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था और स्किनर ने चूहे और कबूतर पर प्रयोग किया था। तो या तो पावलोव या स्किनर।
उसके बाद इंडिविजुअल डिफरेंस क्या है, और फिर इंट्रा और इंटर इंडिविजुअल डिफरेंस में अंतर पता कर लिया, यानी कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं से आप क्या समझते हो, अंत्य और अंतर व्यक्तिगत विभिन्नताओं पर प्रकाश डालिए, यानी कि इंट्रा और इंटर इंडिविजुअल जो डिफरेंस होता है इसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व से आप क्या समझते हो, पर्सनैलिटी से आप क्या समझते हो, और जुंग का क्लासिफिकेशन की व्याख्या करो। उन्होंने जो बताया था इंट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट और एम्बीवर्ट। तो मैंने ये आपके लिए एक पेपर तैयार किया है टीचिंग एंड लर्निंग का। तो मैं समझता हूँ कि मतलब ये जो मैंने पेपर आपके लिए तैयार किया है, आपका कहीं ना कहीं आपको बिल्कुल मतलब इस पेपर का बेनिफिट मिलेगा जो 2022 की परीक्षा होने वाली है। तो आप इस पेपर को ज़रूर करके देखिए, और जो मैंने आपको बताया है बिल्कुल उसी तरह से आप करके देखिए तो आप बहुत अच्छे से कर पाओगे, बहुत अच्छे से मतलब अपने 80% से अधिक मार्क्स प्राप्त कर पाओगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों को शेयर करें, लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें।